गुद मानिंग स्टुडेंट्स, स्वागता आप्चर्विका, हमारे ओनलाइन स्टेडी प्लेट्पोम पे, और हम पड़ेते क्लास नाइन्थ की साइंच, जिसमें अपना टोपिक चल्लाता बला और गती, बल और गती की सुरुवात बहुते क्लास नाइन्थ क्लास में हमने पड़ाता विस्थापन क्या होता है और दूरिया क्या होती है, एक बार वापस रिवीज करता हूँ, देखो, अगर आपकी स्कूल है, यहाँ पर आपकी स्कूल है, और यहाँ पर आपका गर है, तो घर से इ गर से स्कूल की जो सीधी दूरी होगी उसको हम बोलते हैं क्या विस्थापन क्या बोलते हैं विस्थापन और अगर स्कूल से घर के लिए बोला जाए जो कि किसी रस्ते अलग रस्ते से होगी तो वो क्या हो जाएगी दूरी या फिर घर से स्कूल की बोला जाए जो कि अलग पत्व पत्वित कर रही है तो उस रस्ते की लंबाई जो होगी वहां कि क्या दर्सार हुगी दूरी दर्सार है तो इसके जब कंपिटिशन की क्योंकि उसके अंदर पूरी जन्रल साइंस पूछी जाती है और जन्रल साइंस नाम का एक चीज आती है और वो जन्रल साइंस नाइन और टेंथ की साइंस के को सनोते हैं और कहीं से नहीं होते हैं नाइन और टेंथ क्लास पर जितनी इत्नी विज्ञान पढ़ोगे वो पूरी पूरी आपको वहाँ पूछी जाती है इसलिए इन चीजों को थोड़ा सा ज्यान से पड़े चलो और यह चीजें आपकी 11th क् से फिर से काम आती है अगर आपने साइंस सब्जेक्ट लिया हतो तो देखिए हमने कल बात करिटी विस्टापन की इसके ऊपर एक क्वेश्चन करते हैं राम अपने घर से चलो रमेश रमेश अपने घर से रमेश अपने घर से 10 मिटर उत्तर दिशा में उत्तर दिशा में चलने के बाद चलने के बाद 5 मिटर 3 मिटर विखलो इसको 3 मिटर उत्तर दिशा में चलने के बाद चार मिटर पूर्वे दिशा में चलता है तो रमेश द्वारा तैक किये गए दूरी दता दूरी दता विस्थापन कमार ग्याद करो देखो जां रमेश वकने गर चे-के मिटर उतर दिशा में चलने के बाग चार मिटर पूर्व दिशा में चलता है तो रमेश कमारा तेको खी विस्थापन का माल जाद करो कि रमेश ने दूरी कितनी तरह करी है रमेश का विस्थापन कितना है यह आप लोगों को पता दरना है एक बार पोपी के अंदर राई करें कि किस तरीके से कॉस्चन होगा क्यों कि आपने कल कंशेप्ट पड़ाता पूरे रस्ते के लंबाई होत होती है सीफिदी दूरी को क्या बोलते हैं विस्टापन बोलते हैं तो वीडियो को पोज करो पॉज करके कॉस्चन करो फिर पर कामेंट में अन्सर लिखो उसके पाद मैं ना सब्ब्स होगा अगर गलती है तो ऊसे गलती का सुदार हो बात समय आई कि अमे शुरू करता हू कि इदेद कहा है किसी भी बिन से शुरू हो रहा है कि इस स्रीजिटे बे Cassa में उस्थ विंदों इसींडीम से तीन में उत्तर दिशा में अधसर थम गया थे क्राव हो गया थेंपिंटर उत्तर दिशा में चला आपको दिशा पता होनी चाहिए और दिशा क्या होती है उत्तर दक्षिन है पूरवे पस्चिम यही होती है उत्तर दक्षिन पूरव पस्चिम चलो तो तीन मिटर उत्तर दिशा में चलने के बाद पूरवे दिशा के एंटर कितना चलता है पूरवे दिशा में चलेगा चार मिटर यहां से तीन मिटर उत्तर पूरवे में और फिर लुक जाता है अगर यहां लुक गया तो तेकी करी दूरी क्या होगी बिंदू ए बिंदू ब पे अगर को पताए कि आपके के अब में में यह इंग्राइब यह 12 में यह 3 मीटर चला और व्लाइपक्वा गुए यहीर स्नूंग सेड़्या चला दिनों अगर द्वारा तैक ही गई कुल दूरी कितनी हो गएगी? A से B तक की दूरी AB प्लस BC AB कितना हो रहा है? 3 मिटर प्लस BC कितना हो रहा है? 4 मिटर तो कुल दूरी कितनी हो गएगी? कुल दूरी बराबर 7 मिटर तो रमेज कुल कितनी दूरी तैक कर रहा होगा? 7 मिटर की दूरी तैक कर रहा है रमेज कितनी दूरी तैक कर रहा है? 7 मिटर की दूरी तैक कर रहा है अगर रमेज 7 मिटर की दूरी तैक कर रहा है तो विस्तापन क्या होगा? और विस्तापन मेंने बेना है अंति में गींदू से बराख्ष भी हो घंदा से काल मतलब दोनों के बीचके 1 मैं किको म Зд investigación आपन को किसको नषाघ्या त विस्तापन को और विस्तापन भीला त्रेंगे हैं त्रेखड साँ कि ते इंदर आपने पाईतागोरस पर में पहले पढ रखे है और पाईतागोरस पर में क्या होती है जबंग कि क्या हो दोए कि और सिदी दूरी और सिदी दूरी दूरी में तिरे बुजर एटी सी में तिरे बुजर एटी में ऑटेटी का स्वाइर बराबर ओना चाहिएे A, B ka square plus B, C ka square. अगर ये बराबर है, मतलब A, C ka square हमें पता करना है, A, B कितना दे रखा है, 3 ka square, B, C कितना दे रखा है, 4. तो 4 ka square. 3 ka square उता है, 3 ka varg जो की होता है, 9. 4 ka varg होता है, 16. 4 ka varg कितना होता है, 16. तो 9 और 16 कितना हो गया, 25. 12 एंटरोट 25 तुम्हें क्या लिख सकता हूं एची बराबर पांच मीटर होगा एची कितना मीटर होगा पांच मीटर होगा यानि यादर में तक का विश्कापन कितना है पांच मीटर फूल जूरी इसमें कितनी तय करीए चाथ मिटर यानि रमेश अगर सीधा चलता आपने घर से इहा कुछाई उसका घर होगा या स्कूल होगा तो सीधा चलता तो 5 मिटर में स्कूल पहुंचाता, लेकίν वो इस सपनी साइन के गया गली से तो क्या आए उसको 7 मिटर चलना पड़ा, कितना चलना पड़ा साथ मिटर चलना बड़ा तो कहने का मत्सुद क्या है इस जो विस्थापन होता है वो दूरी से हमें सक्काम होता है दूरिया विस्थापन से ज्यादा होती है राइट डाउन करो इसको जल्दी से लिख लो चलो है भल्चन समय आया होगा इसी तरीकें के और भी कोश्थेंस बंते रहेते हैं ज्यान लगना विस्थापन कैसी है एक सदीस राषी है दूरी कैसी में दिसा का भी ज्याद होता है जबकि दूरी टेरता है तिशा का ज्यान नहीं होता है केवल और केवल हमें परिमान का पता चलता है किसका पता चलता है परिमान का पता चलता है इसलिए दूरियां अधिसराशी है विस्टापन सदिसराशी होती है अब हम बात करते हैं चाल और वेग की किसकी चाल जिसको आप बोलते हो इस्पीड ठीक है एक नाम आता है चाल और एक होता है वेग तो दोनों में बहुत बड़ा डिफ्रेंस है ऐसा नहीं है कि दोनों एक ही है लगता दोनों एक ही है लेकिन दोनों बहुत डिफ्रेंस होती है और वो कितनी डिफ्रेंस होती है वो हम बाद करेंगे इसके अंदर कि इनके अंदर क्या-क्या डिफ्रेंस से होगा देखो अगर मैं आपको कम्पेरेटिव स्टेडि करूं यानि तुल्नात्मा कर देन अगर हम करें कि वेग जो है यहां पर चाल लिखता हूं यहां पर वेग लिखता हूं यह सिर्फ समझने के लिए है लिखने के लिए हम इसको क्या लिखेंगे अलग अलग लिखेंगे देखो पहले जो उन्हें दूरी पढ़िती दूरी आती है चाल के लिए और वेग के लिए आता है विस्तापन क्या आता है विस्तापन क्या आता है विस्तापन बात समझ है चाल जो होती है चाल का मतलब क्या होता है चाल या वेग आपको पता होगा चाल मतलब हम क्या बोलते ह ना इसका वेव देखो गाड़ी की चाहल इतनी है motorcycle की speed इतनी है own motorcycle की speed इतनी है वो मेरे से ज़्यादा high speed में चल रहा है ये बाते आप बोलते रहते हो लेकिन क्या सोच रहे को भी speed होती है ज़्यादा high speed से चलने का मतलब क्या है कि एक सेकंड में जितना आप चल वे हो, एक सेकंड में उससे ज्यादा वो चल रहा है, बत समझाई, मतलब आपने अगर एक सेकंड में दो मिटर चले, तो वो एक सेकंड के अंदर चार मिटर चल जाएगा, कहनेगा मतलब वो ज्यादा दूर तक जाएगा, और ज्यादा दूर कुन है राजू और यह है कौन है काजू राजू और यह काजू और यह काजू एक राजू है एक राजू है राजू चलता है और इहांने बोला कि 10 मिनट के अंदर 10 मिनट में यहां महुझना है कि 10 मिनट में चलो कौन कितनी दूर तक जाता है 10 मिनट में कौन कितनी दूर तक जाता है दोनों ने भागना शुरू किया राजू है तो राजू ने भी भागना शुरू किया और यहां पे एक काजू है तो काजू ने भी क्या किया दोड़ना को लगा कर जो कि ए ऑने रवेश या सुरेश के सुरेश क्या करेगा गड़ा है कि जर्द सइडस निटेखे रना सिच इसका मतलब कया हुआ कि काजि न ज्यादा दूरी तेकरी और राजू ने दस मिनेट में तमदूरी तेकरी, मतलब समान समय अंतराल है तो भूरी इसकी कंती और इसकी दूरी ज्यादा थी, क्यों थी ज्यादा दूरी इसकी, क्योंकि ये तेज दोड रहा था, तेज दोड रहा था मतलब इसकी चाल अधिक थी, यानि दूरी अधिक होती है, तो चाल भी अधिक है, होती है, और कितने सेकने में कितनी दूरी तेक करी है, वही तो क्या है इसकी, चाल होती है, क्या होती है, चाल होती है, तो basically मैं अगर बोलूँ कि चाल क्या है, तो किसी 21 समय में तक कि गई दूरी जो होती है, उसी क्या होती है, चाल होती है, तो चाल या स्पीड की बात करोगे, तो वो होती है दूरी बटा समय, कर दूरी बाटा जमाध्य ज़ानी अगर आप समयश़ में बराबर एक शेकेंडता उगे तो एक सेकंड में ितना है करेगा वही चाल वही चेल वही क्या हो जएगी चाल दोज़ाईग और अगर इंदर विष्थापन ऐसा मैं वो शता है त regression वेग रूट अ धूर का सवा तो देखो जूरी का सब्सक्रार है आट ऑolate जबहरों किया है बात करूंगी जब से पहले पर यह पढ़े आहां तो मैत्रार पर मात्र प्रॉट दूरी का मीटर समय का सपाय तो मीटर पर चीस सेटेंड इस नापन के मातरा भी अरो जßenका का क्रजो क्या है प report कि क्या है दोनों सेम है अगर दोनों का मात्रक सेम है तो आपको होगे सर आप इनको अलग-लग क्यों बोल रहे हो इनको अलग-लग है काहे बोल रहे हो यह तो दोनों एक वी बात होगी अरे बलला यह कई बात नहीं है दोनों क्या है अलग-अलग बाते हैं क्यों है दोनों अलग-अलग बाते है इदर लेखो, ये मीटर पर 30 सेकंड में है, ये भी मीटर पर 30 सेकंड में है, तो लगता है ये की बात है, लेकिन यहां आ रही है दूरी, और दूरी होती है अदीस रासी, कैसी रासी होती है, अदीस, जब कि विश्थापन कैसा होता है, सदीस, कैसा होता है, सदीस, तो ये अब आपकी दिमाग में और कुश्चन गुजरा होगा कि सर अधीस और सदीस है तो हम क्या करें अधो दोनों एक कि ना हम चल रहे हैं तो चाल है हम दोड़ रहे हैं तो मिचाल यह और उसी को हम वेग बोलती हैं बोलते हो के नहीं बोलते हो बस बिटा ध्यान रखना यह बात गलत है कि आप चल वेग और चाल है चाल अलग होती है वेग अलग होता है यह जीरो हो सकता है यह जीरो हो सकता है यह जीरो नहीं होता है अगर पूरी और समय है दोनों तो जीरो हो सकता है लेकिन यह कभी भी जीरो नहीं हो सकता है क्योंकि विस्थापन जीरो हो सकता है अंत और अंतिम बंदू और प्राणबिक बिंदु समान होगे तो च्रंक्र पिरूंट केसे हो दो चार किसी वस्तूर द्वारा 21 समय 21 समय में तैग की गई दूरी चाल कर लाती है चाल कर लाती है अथ्वा अथ्वा दूरी तदा समय का अनुपात समय का अनुपात चाल कर लाता है क्या कर लाता है चाल ये कर लाता है तो चाल पराबर क्या होना चाहिए गईती रूप में दूरी बटा समय अगर मैं बात करो मातरक की तो मातरक क्या हो जाएगा मीटर परती सेकंड मीटर परते सेकंड और मीटर परते सेकंड को यह हम परती एस बोलते हैं क्या लिखते है मीटर परती सेकंड लिखते ज्यान रखना चाल का मातरक क्या होता है मीटर परती सेकंड और दूरी बटा समय, दूरी में समय का जब भांग देंगे तो हमें मिल जाएगी क्या? चाल मिलेगी, clear है? और ये भी लिख लो ये है एक एक अदीश अदीश रासी कैसी रासी है? अदीश रासी है तो चाल के बारे में लिख लिया है इसे इसे हम किस से दर्शाते है? एस से दर्शाते है इसे एस से दर्शाते है सामाने क्या? किताबों में आपको एस मिल जाएगा इसलिए एस से क्या दर्शाते है? इस पीड को दर्शाते है तो लिखिए इसको जल्दीश से राइट डाउन कीजिए राइट डाउन करो चाल क्या होती है चलो इस्क्रेंट सुट लोग बिडिया रज़ता है बेटर रहेगा अब हम आप करते हैं वे गेटिए विलोशिटी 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 तो वेग होता है विश्टाबन और जमाई का अनुपार यहां पिरम कह सकते हैं कि किसी एकाई जमाई में तैप किया गया वस्ताबन किसी वस्तु द्वारा एकाई समय में तैप किया गया विस्थापन विस्थापन वेग कहलाता है वेग नहीं वेग वेग कहलाता है अत्वा दूसरी परिवास आप ऐसे दे सकते हो विस्थापन विस्थापन तका समय का समय का अनुपाद वेग कहलाता है तो वेग क्या हो जाएज़ा वेग बराबार विस्थापन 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 समय का second तो मात्र क्या हो जाएगा मेंटर पर 30 second हो जाएगा बात समय जाई विस्थापन एक सदीश था इसलिए वेग भी क्या होगा सदीश होगा वेग एक सदीश रासी सदीश रासी है और एक मैं बात करना चाहूँ तो इसे वी से दर साथे इसे वी से दर साथे है किस से दसाएं ये वी और वी के उपर तीर का निशान लगा है इसका मतलब क्या है कि जो वेग है उसको सदीश रासी बोला गया जहांब इस तीर का निशान मिलता है मतलब वो सदीश रासी निरूपित करो बात समझाएं तो लीजे इसको वेग क्या होता है जल्दी से स्क्रींशूट लो और इसको राइट डाउन कर लो जल्दी करें चेलो हम देखो हमने वेग पढ़ लिया विस्टापन पढ़ लिया वेग और विस्टापन क्या क्या है एक सदीश राज़िये एक सदीश राज़िये वोनों का मातरक एक ही होता है जिसको हम मिटर परती सेकेंड बोजनें क्या बोजते हैं मिटर परती सेकेंड बोजनें लेकिन दोनों अलगलग राज़िया है दोनों एक नहीं है दोनों में बिनता है काफी है राज दिन का अंतर होता है देखो इधर पहले मैं एक कोस्चन देता हूं आपको उसी कोस्चन जम समझेंगे वेव और विस्तापन के अंदर तो दिये गरे चित्र में वस्तु का वस्तु द्वारा ए से बी तक दूरी तदा विस्तापन गयाद करो हमें क्या करना है दूरी भी याद करना है और विस्तापन गयाद करना है कैसे करेंगे देखो ए-चैनल डिया हुआ है और लिदो भी यही पर यही पर यानि यह इस दिशा में गया और शक्र कारते कारते वापस इसी विन्दों पर पहुंच गया तो दूरी क्या हो गयी दूरी यहां चाहिए तिरी तरीजा कितनी है कितने तरिजा है आर रहे है क्लिक्स नहीं उसने दूरित करही है यहां से भागना trata करेगा करके कहाँ पर पहुंचा है इस खेट के चारू से दो शालोड चल गार उसकी परिषित declared अकर वह परीधी उसके का हो गया ahren कि विश्थापन दूरी जो है वो इस वरत के परीदी के बराबर होनी चाहिए अगर वरत की परीदी के बराबर होनी चाहिए तो मैं लेख सकता हूँ कि परीदी और परशी कितनी होती है तूपाई और तो ब्रूली कितनी ज़ेकी तो क्या marks लेकिन लेकिन अगर आपको बोला जाता है विस्थापन क्या होगा तो विस्थापन के लिए हम क्या करेंगे विस्थापन के लिए हम देखें प्रारंबिक विंदू और अंतिम विंदू के बीज सीधी दूरी प्रारंबिक विंदू और अंतिम विंदू के बीज की सीधी दूरी और सीधी दूरी क्या है ए और भी तो दोनों एक ही जगे होगे अरे जब एक ही जगे होगे हैं तो विस्थापन क्या होजाएगा जीरो क्योंकि क्योंकि प्रारंबिक और अंतिम विंदू एक ही जगे पर या इस्थान पर इस्थित हैं इसलिए इसका विस्थापन जीरो हो जाएगा और सब्सक्राइगर मैं बात पर चाल की तो चाल बदा Kang अगरबर कितरा होटाएगा वेग हो जाएगा 0 बंटा T परावर 0, यानि एक ही बस्तू के यह चाल का कुछ ना कुछ मान आ रहा है, लेकिन वेग का मान कितना है, 0 है, सर यह कैसे हो गया, यह ऐसे हो गया, कि इसके अंदर दिशा परिवल्तित हो गई थी, जितनी दिशा, इस दिशा में करी, उतनी दिशा रिनात्मक हो गई, और जब भी आप दनात्मक और रिनात्मक को मिलाते हो, तो 0 बचता है, क्या बचता है, 0 बचता है, इसलिए क्या हो गया, विस्तापन 0 होगा, तो भेग भी क्या होगा, 0 होगा, clear है, तो पढ़ते रहिए, और साबुन से आतों को जोते रहिए, क्योंकि बीमारी से बचना है गर्चे बाहर नहीं निकलना है और मोबाइल में पढ़ते रहना है कि जो जो क्लासे लग रही है उनके प्रोपर लॉर्स प्रिपेर करो ताकि रिवीजन करते रहो थैंक्यू वेरी मच्च मिलते हैं एकली क्लास में